MS Excel 2016 के इस अध्याय में आप जानेंगे MS Excel 2016 का परिचय, MS Excel 2016 start करना और साथ ही जानेंगे रोज, कॉलम्स, वर्कबुक, वर्कशीट इत्यादि के बारे में। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें। Microsoft Excel के कई वर्जन्स पहले आ चुके हैं और हर नए वर्जन में माइक्रोसॉफ्ट द्वारा कुछ नए फीचर्स ऐड किए जाते हैं। साथ ही उसे काम करने की दृष्टि से आसान बनाया जाता है और हर बार और अधिक आकर्षक रूप प्रदान किया जाता है। MS Excel 2016 इसके पुराने सभी वर्जन से अधिक उपयोगी है। Excel एक इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है। इसका उपयोग डेटा को स्टोर और ऑर्गेनाइज करने के लिए किया जाता है। Excel में डेटा रोज और कॉलम्स में स्टोर होता है। Excel का उपयोग मुख्य रूप से फाइनेंशियल डेटा में गणित की कैलकुलेशंस जैसे वैल्यू ढूंढना, एवरेज निकालना, काउंट करना, परसेंटेज इत्यादि निकालने में किया जाता है। इसके अलावा Excel में चार्ट, ग्राफ, डेटाबेस और डेटा एनालाइज किया जा सकता है। तो आइए हम Microsoft Excel 2016 की प्रारंभिक जानकारी देख लेते हैं। सबसे पहले स्टार्ट बटन या फिर विंडो बटन पर क्लिक करें, ऑल प्रोग्राम्स में जाएं और यहाँ से Excel 2016 पर क्लिक करें। ये देखिए, ये Excel 2016 ओपन हो गया है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको वो फाइल्स दिखाई देंगी जिन पर आपने पहले काम किया होगा और उन्हें आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा, आप डायरेक्टली यहीं से क्लिक करके उनको ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर कई तरह के टेम्पलेट्स दिए हुए हैं, जैसे cash flow analysis, stock symbols comparison, calendar insights इत्यादि। आपको इनमें से जिस भी टेम्पलेट की जरूरत हो उस पर क्लिक करके आप काम कर सकते हैं। उदाहरण के लिए हमको स्टूडेंट शेड्यूल टेम्पलेट चाहिए तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब क्रिएट पर क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। अब हम Excel को क्लोज कर देते हैं।
अभी हमने MS Excel 2016 ओपन करने का एक तरीका देखा था, अब उसे दूसरी तरह से ओपन करना देख लेते हैं। स्टार्ट पर क्लिक करें, नीचे बॉक्स में Excel 2016 टाइप करें। ये देखिए सबसे ऊपर ये इसका नाम आ गया है। आप चाहें तो एंटर प्रेस कर लें या फिर यहीं से क्लिक करके इसे खोल लें। ये देखिए MS Excel open हो गया है। इसमें अब हम ब्लैंक वर्कबुक ले रहे हैं। Excel में इस स्क्रीन पर सबसे ऊपर यहाँ पर टाइटल बार होता है। जिस भी नाम से फाइल सेव्ड होती है वो नाम यहाँ पर दिखाई देता है। लेफ्ट साइड में आपको Quick Access Toolbar दिखाई देगा, जिसकी सहायता से आप ज्यादातर काम आने वाले फीचर्स जैसे सेव, अंडू, रीडू इत्यादि का उपयोग कर सकते हैं। आप इनमें अपनी जरूरत के मुताबिक ऑप्शंस ऐड भी कर सकते हैं और जिन ऑप्शंस की उपयोगिता नहीं है उन्हें हटा भी सकते हैं।
यहाँ पर आपको Ribbon दिखाई देता है जिसमें फाइल, होम, इंसर्ट आदि टैब्स होते हैं। By default MS Excel open करने पर होम टैब सिलेक्टेड रहता है। इन सभी टैब्स में अलग-अलग ब्लॉक और उनके ऑप्शंस होते हैं, जैसे होम टैब में क्लिपबोर्ड, फॉन्ट, अलाइनमेंट इत्यादि ब्लॉक्स हैं। इसी तरह इंसर्ट टैब में टेबल, इलस्ट्रेशंस, एड-इन्स इत्यादि ब्लॉक्स हैं। इसी तरह अलग-अलग टैब्स में आपको अलग-अलग ब्लॉक्स और उसके अंदर अलग-अलग ऑप्शंस या फीचर्स मिलेंगे।
यहाँ पर व्यू टैब के पास में टेल मी नाम का नया एडवांस्ड फीचर है। इसका उपयोग करने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करें या फिर अपने कीबोर्ड पर अल्टर और क्यू प्रेस करें। इस ऑप्शन की सहायता से आप Excel के किसी भी ऑप्शन पर शीघ्रता से पहुंच सकते हैं। मान लीजिए हम सर्च कर रहे हैं बैकग्राउंड ऑप्शन, तो उसका नाम यहाँ पर टाइप करते हैं और ये देखिए नाम यहाँ टाइप करते ही ये ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देने लगा है। इस पर क्लिक करके आप इसे यूज कर सकते हैं। राइट हैंड कॉर्नर पर आपको Ribbon डिस्प्ले ऑप्शन मिलता है, जिसकी सहायता से आप इस Ribbon को हाइड या अनहाइड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शंस हैं। सबसे पहला है ऑटो हाइड Ribbon. इसको सिलेक्ट करने पर ये देखिए यहाँ से Ribbon हाइड हो गया है। अब अगर आपको वो Ribbon चाहिए तो ऊपर क्लिक कर दें तो ये Ribbon वापस आ जाएगा और नीचे आप कहीं भी क्लिक करेंगे तो ये Ribbon वापस चला जाएगा। दूसरा ऑप्शन है शो टैब्स। इसको सिलेक्ट करने पर ऊपर आपको केवल टैब्स नजर आएंगे और अगर आप इसके अंदर की कमांड्स चाहते हैं तो उसके लिए उस टैब पर क्लिक करें तो ये Ribbon आपको दिखने लगेगा और उसके अंदर के जो ब्लॉक्स हैं वो भी नजर आने लगेंगे। फिर अगर आप नीचे कहीं क्लिक करेंगे तो ये जो ब्लॉक्स हैं वो हाइड हो जाएंगे। तीसरा ऑप्शन इसमें है शो टैब्स एंड कमांड्स, इस पर क्लिक करने पर आपको टैब्स और कमांड्स यानी ये जो Ribbon है वो परमानेंटली नजर आता रहेगा। अगर आप कहीं भी काम करेंगे तो भी ये हाइड नहीं होगा। Ribbon डिस्प्ले के पास आपको मिनिमाइज, रीस्टोर और क्लोज बटन्स मिलते हैं।
यहाँ आपको नेम बॉक्स मिलता है। आप शीट में जिस सेल पर भी क्लिक करेंगे वो एड्रेस आपको यहाँ पर नजर आएगा। जैसे कि हमने यहाँ पर क्लिक किया तो नेम बॉक्स में B5 नजर आ रहा है, इसका मतलब कॉलम B है और रो 5 है। और ये है Formula bar. आप जो भी फॉर्मूले या कोई भी वर्ड इत्यादि टाइप करेंगे वो आपको यहाँ पर नजर आएंगे। Excel में फाइल या वर्कबुक के अंतर्गत वर्कशीट होती है जिसमें हम काम करते हैं और ये वर्कशीट रोज और कॉलम्स में डिवाइडेड होती है। और ये जो छोटे-छोटे बॉक्सेस हैं ये कहलाते हैं Cells. हर वर्कशीट में टोटल 16,384 कॉलम्स होते हैं और 10,48,576 रोज होती हैं। शीट के लेफ्ट साइड में रोज के लिए नंबर्स और अपर साइड में कॉलम्स के लिए अल्फाबेट लिखे होते हैं। जब भी कोई नई फाइल या वर्कबुक इंसर्ट करेंगे तो उसमें आपको बाय डिफॉल्ट एक वर्कशीट मिलेगी। यदि आप और वर्कशीट चाहते हैं तो आप अपनी ज़रूरत के अनुसार प्लस के चिन्ह पर क्लिक करके और वर्कशीट्स ऐड कर सकते हैं।
Ribbon में सबसे पहला ऑप्शन होता है फाइल का, जिसमें आपको न्यू, ओपन, सेव इत्यादि ऑप्शंस मिलते हैं। यदि आप Excel 2007 पर काम कर रहे हैं तो ये ऑप्शंस आपको ऑफिस बटन के अंतर्गत मिलेंगे। इस एरो पर क्लिक करने पर आप वापस मेन स्क्रीन पर आ जाएंगे।
यहाँ आपको राइट साइड में और नीचे की तरफ स्क्रॉल बार मिलेगा, जिससे आप डेटा को ऊपर नीचे और दाएं बाएं स्क्रॉल करके देख सकते हैं। नीचे Status Bar है। आप जो वैल्यू सिलेक्ट करेंगे उनका एवरेज, काउंट, सम आपको यहाँ पर नीचे नजर आ जाएगा। यहाँ पर पेज को देखने के अलग-अलग लेआउट्स हैं जिन्हें हम बाद में समझेंगे। और यहाँ राइट हैंड साइड पर जूम बटन दिया गया है जिससे आप पेज की साइज को छोटा या बड़ा करके देख सकते हैं।
MS Excel 2016 के इस अध्याय में आपने जाना MS Excel 2016 का परिचय, MS Excel 2016 start करना और साथ ही जाना रोज, कॉलम्स, वर्कबुक और वर्कशीट इत्यादि के बारे में।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें।